में Jwalamukhi की क्रिया के विषय में। चूँकि ये जो क्लास है इसमें हम डिटेल डिस्कशन कर रहे हैं और मेरा मानना ये है कि किसी टॉपिक को अगर आपको तैयार करना है या उस टॉपिक में आपको महारत हासिल करनी है, इतनी महारत हासिल करनी है जिससे उस टॉपिक से आने वाले सभी प्रश्नों का आप जो उत्तर है मुस्कुरा कर दे सकें, तो उस उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास टॉपिक की डेप्थ जानकारी होनी चाहिए। तो डेप्थ जानकारी पहुंचाने के लिए ही कल भी हमने इस पर बात किया था, आज भी हम इस पर बात करने जा रहे हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आने वाले समय में क्लासेस को हम जो है कि तेज़ी से लेकर आगे बढ़ेंगे। इसका मतलब यह है कि अब आपको थोड़ा मेरे साथ मेहनत बढ़ानी होगी। आने आज ही से ही, आज देखेंगे अभी हम क्लास में लाइव हैं, ठीक है, लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, तो अभी मैं लाइव हूं और फिर से मैं रात को आठ बजे, आज रात को आठ बजे इसके आगे वाले टॉपिक को मैं डिस्कस करूंगा। उद्देश्य ये है कि जल्द से जल्द हम ज्योग्राफी के सेगमेंट को कंप्लीट कर लें और ज्योग्राफी के बाद जो सेगमेंट हमें स्टार्ट करना है वह है डिजास्टर मैनेजमेंट और एनवायरनमेंट। और यह वाला जो सेगमेंट है डिजास्टर मैनेजमेंट और एनवायरनमेंट वाला, ये भी बिल्कुल आपके लिए निःशुल्क है। मैं ये चाहता हूं कि मेरे तरफ से जो शानदार कंटेंट आपको पहुंचाया जाना है वह जल्द से जल्द अधिक से अधिक क्लासेस के माध्यम से पहुंचा दिया जाए, जिससे मैं कह सकूं कि मैंने अपने हिस्से का काम मेहनत का कर दिया है, अब आप अपने हिस्से का काम कीजिए। आपको अपने हिस्से का, का क्या काम करना है, आपको यह काम करना है कि जो पी बाई क्यू अर्थात प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व कीजिए, चाहे वो प्रीलिम्स के हों या मेंस के हों, और उनको सॉल्व करके आप ये देखिए कि आपकी टॉपिक पर जो कमांड है वह कितनी अच्छी हो पाई है। अगर आप सभी प्रश्नों का उत्तर सही करने लगे, जितने भी मुख्य परीक्षा के प्रश्न हैं उनका उत्तर सही से देने लग जाइएगा, तो आप समझ जाना कि अब आपके सिलेक्शन की जो रास्ता है या जो सिलेक्शन का जो चांस है वह बढ़ चुका है। मैं ये मानता हूं कि अगर आप किसी भी टॉपिक को इस तरह से पढ़ें कि जिससे वहां से बनने वाले सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं, तो इसमें थोड़ा सा समय जरूर लगेगा, लेकिन बार-बार एक ही चीज को आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा। तो उसी चीज को आज मैं, मैं आगे लेकर बढ़ूंगा। मैं आगे बात बढ़ाऊं उससे पहले एक बार मुझे बता दीजिए कि क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है, क्या आप सब लोग मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं? प्लीज बता दीजिए। आप सबको good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Clear है वॉइस वगैरह सब कुछ?
ओके, अब देखिए, आज मैंने सुबेरे आपसे बात किया था UPSC CSE अर्थात सिविल सेवा परीक्षा के सिलेबस पर। सिलेबस का मतलब है कि जिस परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको उसमें क्या-क्या पढ़ना होता है, प्रीलिम्स में क्या पढ़ना होता है, मेंस में क्या पढ़ना होता है, मेंस में कितने पेपर होते हैं, कितने नंबर से आपको पेपर देना होता है, उसमें कौन-कौन से टॉपिक होते हैं, ये सब मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो जो लोग अभी क्लास में आए हैं और उनको नहीं पता कि यह क्लास हो चुकी है अर्थात IAS का सिलेबस क्या है, तो इस चैनल पर वह वीडियो पड़ा हुआ है, उसको देख लीजिएगा। और आने वाले दिनों में मैं ऐसे ही एक और वीडियो लेकर आ रहा हूं जिसमें मैं यह बताऊंगा कि आखिर आपको ऑप्शनल कैसे चुनना चाहिए, और फिर जब यह ऑप्शनल वाला टॉपिक हो जाएगा उसके बाद IAS के लिए आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, और स्ट्रेटजी को भी मैं कैटेगराइज करूंगा कि अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आपका IAS को लेकर अप्रोच क्या होना चाहिए, अगर आप जो है कि अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो क्या अप्रोच होना चाहिए, अगर आपने अभी ट्वेल्थ पास किया है तो आपको किस तरह से पढ़ना चाहिए, और अगर आप अभी ट्वेल्थ पास भी नहीं कर पाए हैं, आप हाई स्कूल में हैं, तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। मैं सभी चीज़ों को डिस्कस करूंगा। बस आपको क्या करना है, जुड़े रहना है और अपना प्यार और अपना सहयोग बनाए रखना है। चलिए हम आ जाते हैं टॉपिक पर और हम बात करेंगे ज्वालामुखी क्रिया पर। जहां तक जर्नी हो चुकी है उससे हम आगे बढ़ेंगे। मेरे विषय में संक्षिप्त परिचय है जिससे आपको भरोसा हो जाए कि गुरुजी जो सामने हैं उनकी एज कुछ कम लगती है। कुछ बच्चों के व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज आए और इस प्रकार के मैसेज मुझे बड़े अजीब लगते हैं। उनका ये कहना था कि सर आपकी उम्र कितनी है, तो मैंने कहा कि ये इंट्रोडक्शन देख लीजिए। उनका कहना था, मतलब वो ये इसलिए जानना चाह रहे थे कि कुछ लोगों को मेरी एज कम लगती है। बिल्कुल भी एज कम नहीं है बच्चों। नौ साल से मुखर्जी नगर दिल्ली के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूं। ऐसे प्लेटफॉर्म जहां पर आपको डेमो देने के लिए, खड़े होने के लिए ही कम से कम दो बार इंटरव्यू देना होता है। और मेरे यूट्यूब पर ही अगर आप देखेंगे तो कम से कम पंद्रह सौ वीडियोज आपको मिल जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं एक्सपीरियंस है। तो भ्रम का आपको शिकार नहीं होना है, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है। हाँ, मैं आपके जैसा लगता हूं तो ये प्रकृति की देन है, इसमें मेरा कोई भी योगदान नहीं है। अनिल कपूर साहब भी तो है ना कम एज के लगते हैं, लेकिन कम एज के तो है नहीं। ठीक है, चल तो आज हम बात करने जा रहे हैं ज्वालामुखी से बनने हुई बनने वाली स्थलाकृतियों के विषय में। ठीक है, चलिए सेशन को शेयर शुरू किया जाए। ठीक है, आइए तो सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। कल मैंने आपको जहां तक बताया था उस जर्नी को एक बार तय कर लेते हैं थोड़ा सा। कल मैंने आपको जो समझा दिया था वह यह था कि ज्वालामुखी हम किसको कहते हैं।
कल हमने बता दिया था। जो लोग आज पहली बार क्लास में आए होंगे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इसका पहला पार्ट कल अपलोड हो चुका है। अच्छा, आप में से बहुत से लोग ना चैनल को सही से देख नहीं रहे हैं, बहुत से वीडियो जो अपलोड हो चुके हैं उनका कहना होता है सर चैनल वीडियो कहाँ मिलेगा? चैनल पर ही मिलेगा। आप उसके जितने भी ऑप्शंस बने होते हैं उस पर क्लिक कीजिए। जैसे होम पर जाएंगे तो कुछ और वीडियोज देखेंगे, वीडियोज पर टिक करेंगे कुछ और वीडियोज देखेंगे, लाइव वाले सेक्शन में जाएंगे तो ये जो लाइव क्लासेस आती हैं ये आपको मिल जाएंगे। तो कल मैंने आपको बताया था कि ज्वालामुखी क्या होता है, फिर मैंने आपको बताया था कि आखिर ज्वालामुखी क्रिया क्या होता है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये हमने बताया था। फिर मैंने ये बताया था कि आखिर ये ज्वालामुखी उद्गार क्यों होता है। फिर मैंने ये बताया था कि भैया ये अब उद्गार हो रहा है तो आखिर ये किसी न किसी रूप में होगा। तो इसमें मैंने बताया था कि केंद्रीय उद्गार क्या होता है, दरारी उद्गार क्या होता है। फिर मैंने आपको बताया था कि जो ज्वालामुखी होते हैं सभी ज्वालामुखी एक जैसे नहीं होते, ना तो विस्फोटकता के मामले में अगर हम देखें तो कुछ ज्यादा विस्फोटक होते हैं और कुछ कम होते हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि जो ज्वालामुखी होते हैं है ना, उनके द्वारा जो भी स्वरूप हमें नजर आता है, जैसे एक तो हमने बताया था कि विस्फोटक कौन है कौन नहीं है, फिर मैंने बताया था केंद्रीय प्रकार की ज्वालामुखी, द्वारा दरारी प्रकार की ज्वालामुखी, और फिर मैंने आपको बताया था सक्रियता के आधार पर कि सक्रियता के आधार पर हम ज्वालामुखियों को किस तरह से डिवाइड करते हैं। और कल यहीं पर मेरी क्लास शायद समाप्त हुई थी। मैंने आपसे कहा था कि कितनी सक्रिय ज्वालामुखी हैं, कितनी प्रसुप्त हैं, कितनी मृत ज्वालामुखी हैं, आप उनके विषय में कमेंट में बताइएगा। लेकिन आपने कमेंट में बहुत कम लोगों ने बताया था, ज्यादा लोगों ने जानकारी नहीं दी थी। आज जो हमें डिस्कस करना है वह है ज्वालामुखी स्थलाकृति। ठीक है, तो ज्वालामुखी से बनने वाली हम स्थलाकृतियों को देखेंगे। ठीक है, फिर ज्वालामुखी की स्थलाकृतियों के बाद हम ज्वालामुखी का वितरण देखने और समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, वितरण को देखने और समझने का प्रयास करेंगे। चलिए तो हम आगे आ जाते हैं यहां पर। अब एक एक करके देखिए, दो चीजें हैं। अच्छा, कुछ लोग कह रहे थे कि सर इसका पीडीएफ, भैया मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं, क्लास है, जब मैं लिखकर पढ़ा सकता हूं तो आपको भी मेंस देना है कि नहीं? मेंस देने के लिए क्या करना है आपको पता है? कितना शब्द लिखना होता है मेंस देने का मतलब तीन घंटे में अगर आपकी हाथ ऐसे चलता रहे तब आप सभी प्रश्नों का उत्तर दे पाओगे, और तेजी के साथ चलता रहे तो, तो उसका प्रयास आज से ही कीजिए ना कि जो आप पढ़ रहे हैं उसको तेजी से लिखते चले। इससे क्या होगा, आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, मेंस की राइटिंग स्किल इंप्रूव होगी, आपकी भाषा पर पकड़ अच्छी होगी और खुद का नोट्स मिल जाएगा। नोट्स इसका भी मिलेगा लेकिन समय लगेगा। कैसे नोट्स मिलेगा, इसका कौन सा नोट्स मिलेगा? आप में से बहुत से बच्चे बहुत अच्छा नोट्स बना रहे हैं, तो किसी का नोट्स मैं आपको क्या करूंगा, पीडीएफ बनाकर आपको दे दूंगा। तो अच्छा तो ये होगा ना कि आप ही लोग क्या कीजिए, खुद का नोट्स बनाइए और जो नोट्स मिलेगा उसको भी यूज कर लीजिएगा, तो इससे आपकी प्रोडक्टिविटी अच्छी रहेगी। ठीक है, आए तो हमने कहा कि जो Jwalamukhi है, Jwalamukhi है, इससे क्या होगा, लावा निकलता है, है ना, लावा निकलता है। और लावा क्या है, गला हुआ पदार्थ। अब समझिएगा, ठीक है, लावा क्या है, गला पदार्थ। और ये जो गला हुआ पदार्थ है ये कहां पर मिलता है, यह मिलता है मैग्मा चैम्बर में, ठीक है, मैग्मा चैम्बर में। हम स्थलाकृतियों को डिस्कस कर रहे हैं, उसका मैं बैकग्राउंड बता रहा हूं कि कैसे आपको इंटरलिंक करना है। तो जो गला हुआ पदार्थ है वो कहां मिलता है, मैग्मा चैम्बर। और मैग्मा चैम्बर कहां पर है, पृथ्वी में अगर हम देखें तो 100 से लेकर 200 किलोमीटर की गहराई में एक मैग्मा चैम्बर है। मैग्मा चैम्बर क्यों कहते हैं, क्योंकि यहां पर मैग्मा बनता है। और यहां पर मैग्मा क्यों बनता है, क्योंकि यहां पर क्या है, तापमान ज्यादा है, यहां पर तापमान ज्यादा है। अब मेरा पॉइंट ये है कि जब गला हुआ पदार्थ मैग्मा चैम्बर में है तो यहां से गला जो पदार्थ है यह क्या करेगा, यह ऊपर आने का प्रयास करेगा, राइट, यह ऊपर आने का प्रयास करेगा। मैं लिख देता हूं ऊपर आने का प्रयास, ठीक। कुछ लोग कहते हैं कि सर जो है ना कि मुखर्जी नगर वाला हमें क्लास करना है। मैं उनसे कहता हूं वैसे ही तो पढ़ा रहा हूं। हम लोग मुखर्जी नगर में लाइन टू लाइन नहीं पढ़ाते, पीपीटी से नहीं पढ़ाते, पीडीएफ से नहीं पढ़ाते। हाँ, आप में से कुछ लोग कहेंगे कि सर अभी इससे पहले आप एक प्लेटफॉर्म पर पढ़ा रहे थे तो वहां पर पीपीटी से पढ़ा रहे थे। अरे पीपीटी से पढ़ाना कहीं पर मजबूरी हो अलग चॉइस है, कहीं पर आपको मैं जहां पर 100% देना चाहता हूं वो ये प्लेटफॉर्म है। तो जो 100% है Educator का, मतलब ये एक ऐसी क्लास है जिसको आप शेयर कीजिएगा उन स्टूडेंट्स के साथ जो मुखर्जी नगर में 2 लाख फीस देकर पढ़ रहे हैं, तब वो आपको बताएंगे कि भैया हाँ ऐसे ही पढ़ाया जाता है और गुरुजी जो पढ़ा रहे हैं वो शानदार है। तब आप भरोसा कर लीजिएगा कि भैया आपको भी मेहनत करना होता है। IAS की तैयारी का मतलब ये नहीं है कि कोई नोट्स, हम बैठे हैं सो रहे हैं, है ना, ऐसे लेटे हुए हैं, गुरुजी नोट्स भेज देना, हमने कहा जो आदेश भेज दें, नोट्स भेज दें, किताब भेज दें, फिर कहो गुरुजी यहीं पर आ जाओ बगल में और थोड़ा हमको, हम लेटे हुए हैं और हमको किताब पढ़ पढ़ के सुनाते रहना। तो देखो ऐसे सिलेक्शन नहीं होगा ना, सिलेक्शन के लिए मेहनत करना पड़ेगा। और अगर आपका सपना वास्तव में सच्चा है तो मेहनत भी सच्ची होगी ना। लेट के बैठ के और इस तरह से नोट्स नोट्स खेल के पढ़ नहीं सिलेक्शन हो पाएगा, है ना। ठीक है, सेशन को आप लोग लाइक और शेयर नहीं करते हो क्या? कर लिया करो ना। एक बार बताओ, मतलब सोचो आपसे कोई पैसा नहीं मांग रहा है, आपको कितना खर्च करना पड़ता है इस क्लास के लिए, तो थोड़ा सा दिल तो खोल दो, है ना। जब फ्री की क्लास है, हम मेहनत कर रहे हैं, तबीयत खराब हो कुछ भी, पता है लाइट का दिक्कत आ रही है हमारे यहाँ, लेकिन फिर भी हमने कहा था कि भाई आज तो लाइव 5 बजे जाना ही जाना है, तो हमने दूसरे जनरेटर से इसको कनेक्ट करवाया ताकि आप तक क्लास पहुंच। हम आपके लिए जी जान से हाजिर, हमारी टीम पूरी हाजिर है हर तरह से, और आप हो कि थोड़ा सा भी प्रयास नहीं करते, कर दिया करिए, ठीक है। चल, तो हमने कहा गला हुआ पदार्थ जब ऊपर आने का प्रयास करेगा तो क्या यह हमेशा सफल हो पाएगा?
क्या यह हमेशा सफल हो पाएगा? इसका मतलब यह है, मान लेते हैं, ये देखिए, मान लेते हैं यह हमारा कोई स्थलीय भाग, ठीक। अब स्थलीय भाग, अच्छा मैंने आपसे बताया था कि जो हमारा ऊपर का भाग है, मैंने इसको पृथ्वी की आंतरिक संरचना में स्थल के सबसे ऊपर वाले भाग को क्या नाम दिया था? क्रस्ट नाम दिया था। इसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं? भूपर्पटी, राइट, भूपर्पटी बोलते हैं। और मैंने आपसे कहा था क्रस्ट के नीचे क्या हुआ है, क्या है? गला हुआ पदार्थ है। समझिएगा, ये है गला हुआ पदार्थ। और ये जो गला हुआ पदार्थ है इसी को हम क्या बोलते हैं? मैग्मा बोलते हैं। गला हुआ पदार्थ जब तक पृथ्वी के अंदर है मैग्मा, और जब ये बाहर आ जाएगा तो इसको हम क्या बोलेंगे? लावा। अब देखिए यहां पर क्या है, तापमान बहुत ज्यादा है। अब तापमान जब ज्यादा है तो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर टेम्परेचर ट्रांसफर होना चाहता है। तो जैसे कि मैंने आपको कल एग्जांपल दिया था, आप सब्जी बनाते हो, दाल बनाते हो, आप गैस पर रख देते हो, और जब गैस पर उसको रख देते हैं तो क्या होता है, आप उसमें देखते हैं कि जब वो खौलता है, बबल्स उठते हैं ना, बबल्स, बबल्स क्या बता रहे हैं कि भैया कहीं से उसको हीट मिल रही है। जैसे एक आदमी को, जैसे आपने देखा होगा गर्मी का समय है, और गर्मी का समय है और किसी को कहो कि चलो भैया घुमा के लाते हैं आपको, है ना, अच्छे से कपड़ा पहनाओ कि भैया अच्छा सा जो है कि कपड़ा पहन लो और चलो घुमा के लाते हैं। वो खुश होकर कहेगा ठीक है, ले जाके और स्कूटर या स्कूटी या बाइक जो कुछ भी हो उसको धूप में खड़ी करके रखो और कहते भैया बैठ जाओ चलो तुरंत चलते हैं। वो जैसे ही बैठेगा ना कूद के भागेगा। क्यों? टेम्परेचर उसको ज्यादा मिला। ठीक इसी तरह से भैया यहां पर है टेम्परेचर ज्यादा, मैग्मा है, तो यह मैग्मा क्या करेगा, सबसे पहले यहां पर मारेगा झटका, समझिएगा, यहां पर झटका मार के इसको कमजोर करेगा और कमजोर करके इधर से ऐसे होते हुए यह ऊपर की ओर आने का प्रयास करेगा। लेकिन मेरा पॉइंट यह है, क्या एक ही बार में मैग्मा ऊपर सतह को तोड़कर आ जाएगा? तो इसका उत्तर है नहीं। हम लोग गैस में खाना बनाते हैं, दाल वगैरह बनाते हैं, तो पहली बार में सीटी दे देता है क्या कुकर? कुकर नहीं देता ना, आपने देखा होगा क्या करता है, ऐसे पहले आवाज करता है, फिर आपको पता चल जाता है कि हाँ गैस बन रही, सीटी देने वाला है, अर्थात उसमें एक प्रेशर वो जनरेट करता है। ठीक इसी तरह धीरे धीरे ये क्या करेगा, इस पर झटका मारेगा और धीरे धीरे ये निकलने का प्रयास करेगा। जब यह यहां पर निकल जाएगा तो इसको हम बोलेंगे Jwalamukhi, समझिए। लेकिन कई बार क्या होगा, मैग्मा ऊपर निकलने का प्रयास करेगा, लेकिन एनर्जी इतनी नहीं होगी कि इस भाग को वह तोड़कर आ सके। इसीलिए लिखा है कि हमेशा सफल नहीं हो पाएगा। इसका मतलब है कि कई बार मैग्मा, अब समझिएगा, कई बार मैग्मा सतह पर आ पाएगा और कई बार मैग्मा सतह पर नहीं आ पाएगा।
कई बार मैग्मा सतह पर आ पाएगा और कई बार मैग्मा सतह पर नहीं आ पाएगा। अब देखो, जब सतह पर आ जाएगा तब यह कुछ स्थलाकृतियों का निर्माण करेगा, ठीक है। और अगर ये सतह पर नहीं आ पाया तब भी कुछ स्थलाकृतियों का निर्माण करेगा। अब समझ में आया मैंने ये जर्नी यहां से स्टार्ट क्यों की? कुछ लोग कह रहे होंगे कि गुरुजी बड़े कंफ्यूज हैं, हैं? बताना था स्थलाकृति तो धीरे से बता देते जल्दी जल्दी कि लेकोलिथ, फैकोलिथ, बैथोलिथ, सील, डाइक ऐसा बता देते, पता नहीं क्या करवा रहे हैं। अब समझ में आया क्यों करवा रहे हैं? कॉन्सेप्ट समझो, चीजों को रटोगे तो साथ नहीं जा पाएगा। रटी हुई चीजें कहां से, जो चीजें दिल और दिमाग में घुस जाएंगी वही एग्जाम हॉल तक जाएंगी। अब देखो, मैंने कहा कि जब मैग्मा बाहर आएगा तब भी वो कुछ ठंडा होकर स्थलाकृतियों का निर्माण करेगा, और जब वह अंदर रहेगा तो भी कुछ स्थलाकृतियों का निर्माण करेगा। तो इन स्थलाकृतियों को जो सतह से बाहर बोलेंगे इनको बोलेंगे बाह्य स्थलाकृतियां, और यह जो पृथ्वी के अंदर ही बन जाएंगी इनको बोलेंगे आंतरिक स्थलाकृतियां। आंतरिक स्थलाकृतियां, दोनों ही स्थलाकृतियां हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। क्या मैं यहां तक की बात आपको समझा पाया? अब मैं आगे बढ़ जाऊंगा, प्लीज बताइए क्या मैं यहां तक की बात आपको समझा पाया? सब लोग बताइए प्लीज प्लीज प्लीज, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए प्लीज प्लीज बच्चों, प्लीज प्लीज बच्चों जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी रिप्लाई दीजिए, जल्दी रिप्लाई दीजिए। और देखिए, जैसे हमारी टीम ने बोला है कि सर आप प्लीज बच्चों से रिक्वेस्ट कर दिया कीजिए कि वो थोड़ा सा सेशन को शेयर वगैरह कर दिया करें, तो एजुकेटर बार बार आपसे रिक्वेस्ट करे ठीक नहीं लगता, ये तो आपकी जिम्मेदारी बनती है। जब हम आपके लिए इतनी बड़े बड़े पैकेज छोड़कर, इतने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म छोड़कर आ सकते हैं, अरे तो थोड़ा सा आप भी गुरु दक्षिणा नहीं कहेंगे इसको, लेकिन थोड़ा सा मानवीय सहयोग तो कीजिए। क्या करना है, मतलब जितने लोग वीडियो देखें, हजार लोग हैं, हजारों लोग क्या करें, कोई भी वीडियो जो भी आपको अच्छी लगे उसका लिंक अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर दीजिए। क्लियर हो गया? ठीक है, चल चल आगे बढ़। अब देखिए, तो हमें क्या करना है, आंतरिक और बाह्य दोनों स्थलाकृतियों को देखना है। अब देखिए यहां पर आ जाते हैं, ठीक है। तो हमने कहा कि जो मैग्मा है वह क्या करेगा, मैग्मा चैम्बर से, मैग्मा चैम्बर से ऊपर की ओर, है ना, ऊपर की ओर गति करेगा। और मैग्मा चैम्बर ऊपर की ओर, ऊपर की ओर लिख दीजिए, है ना, ऊपर की ओर जो गति करेगा इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? संवहनीय धाराएं। संवहनीय धाराएं। कल मैंने संवहनीय धाराओं को समझाया था, आज भी समझ लीजिए थोड़ा सा। आप क्या करते हो, कोई आपने बर्तन लिया, उसमें पानी भरा और बर्तन पानी भर के आपने कोई भगोना लिया, उसको गैस पे रख दिया, गैस चालू किया। अब देखो हीट तो मिलती है वह भगोने के बॉटम को मिलती है या जिस बर्तन में आपने रखा है उसके बॉटम को मिलती है। और बॉटम से आप देखना जब बॉटम गर्म हो जाता है तो उसमें से कुछ धाराएं ऊपर की ओर उठती उठती हैं, बाहर की ओर निकलती हैं, ऊपर जल में ऊपर की ओर आती हैं। वही क्या है, संवहनीय धाराएं। ये संवहनीय क्या कर रही हैं धाराएं, मान लो एक कटोरा है, नीचे से हीट मिल रहा है तो धीरे धीरे इसमें से आप देखेंगे कुछ पतले पतले बाल की तरह आपको धाराएं तरंगे उठती हुई दिखाई देंगे। यही संवहनीय तरंगे जो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर जाती हैं। ठीक इसी तरह से ठंडी के समय हम जब पानी को गर्म करते हैं, रॉड लगाते हैं, तो रॉड से देखना कुछ आपको तरंगे धाराएं निकल रही हैं, उसको संवहनीय धाराएं बोलते हैं। अब देखो ये जब संवहनीय धाराएं ऊपर की ओर आएंगी तो ये अपने साथ क्या लेकर आएंगी, मैग्मा को लेकर आएंगे। अब देखो, अब ये जब मैग्मा ऊपर की ओर आएगा तो यह जब सतह के नीचे, यह सतह के नीचे ठंडा होगा तो कुछ अलग स्थलाकृतियां, और जब बाहर की ओर आएगा तो यह कुछ अलग स्थलाकृतियों का निर्माण करेगा। अब देखो मैग्मा चैम्बर से, अब देखिए मैग्मा चैम्बर से, मैग्मा चैम्बर से ये देखिए, ठीक है, यहां पर मैग्मा, ठीक, ये है मैग्मा, ये मैग्मा चैम्बर से मैग्मा, मैग्मा जिस रास्ते से, जिस रास्ते से या फिर जिस नली से ऊपर की ओर आता है, ऊपर की ओर आता है, ठीक है, ये वाला देखो यहां से मैग्मा होता हुआ ऊपर की ओर आएगा, तभी तो सतह को तोड़ने का प्रयास करेगा और तोड़कर बाहर आएगा। इसको बोलते हैं ज्वालामुखी नली, इसको बोलते हैं ज्वालामुखी नली या ज्वालामुखी पाइप। अब देखो मैं एक एक स्थलाकृतियों को बनाते चलूंगा, आप भी बनाते चलेगा, ठीक है, एक एक स्थलाकृति मैं भी बनाते चलूंगा, आप भी बनाते चलिएगा, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो देखो ये है ज्वालामुखी नली या ज्वालामुखी पाइप। अब ज्वालामुखी नली और पाइप समझिएगा, जब ज्वालामुखी नली और पाइप से होकर मैग्मा ऊपर आए और ये सतह पर निकल जाए, सतह पर, तो यह जो है इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ज्वालामुखी। ये जो स्थान जहां से गला हुआ पदार्थ निकलते हैं उसको ज्वालामुखी।
और Jwalamukhi, इसको लिखिए Jwalamukhi, और Jwalamukhi का ये जो मुख है, यह जो मुख है, है ना, ये जो मुख है ये क्या होगा, जब यहां पर मैग्मा निकल रहा है तब तो इसको Jwalamukhi बोलेंगे, लेकिन कुछ समय बाद मैग्मा निकलना क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, तो इसको बोलेंगे क्रेटर, इसको बोलेंगे क्रेटर। ठीक है, इसको मैं इमेज से यहां पर दिखा देता हूं। ये देखो, ये देखो यहां पर, यहीं पर देख लीजिए, है ना, इस इमेज को देखिए, यहां पर मैग्मा भरा हुआ है, ये मैग्मा ऊपर की ओर आ रहा है, है ना, ये ऊपर की ओर आ रहा है और ऊपर की ओर यहां से मैग्मा ये निकला, तो जब ये मैग्मा निकल रहा है तब हम इसको कहेंगे Jwalamukhi. लेकिन जब मैग्मा हमेशा तो नहीं निकलेगा, जीवन भर तो नहीं निकलेगा, एक साल, दो साल, एक महीने, दो महीने मैग्मा निकलेगा और फिर मैग्मा ठंडा पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया मैग्मा कहीं से आ रहा तो वहां पर ऐसा थोड़ी है कि मैग्मा का किसी ने जो है कि पानी का जो पंप थोड़ी है कि चालू कर दिया तो निकलता रहेगा। मैग्मा धीरे धीरे बनता है, ऊपर आने के लिए एनर्जी चाहिए होती है, तो मैग्मा धीरे धीरे निकलेगा। तो ये हो गया Jwalamukhi नली हो गया, है ना, और यह जहां से निकलेगा इसको बोलेंगे क्रेटर। ठीक है, ये हो गया आपका क्रेटर। अब देखो Jwalamukhi का ये जो क्रेटर है, है ना, ये है आपका क्रेटर। तो जब क्रेटर ये क्या है, यहां पर है। अब एक चीज समझिएगा कि जब यहां पर मैग्मा निकलना बंद हो जाएगा और यह हो गया ठंडा, ठंडा हो गया, तो ठंडा होकर ये क्या हो जाएगा, ठोस हो जाएगा कि नहीं? ठंडा होकर ये ठोस हो जाएगा। गला हुआ पदार्थ जब ठंडा होगा तो ठोस होगा कि नहीं? बहुत ज्यादा ठोस होगा, सबसे कठोर पदार्थ जो है कि चट्टान बनेगा। जब ये ठोस हो जाएगा तो इससे क्या बनेगा, आग्नेय चट्टान। इससे क्या बनेगा, आग्नेय चट्टान। इससे क्या बनेगा, आग्नेय चट्टान। अब देखो जब आग्नेय चट्टान बना तो इसको आग्नेय क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अग्नि से बन रहा है। अग्नि का मतलब मैग्मा, मैग्मा क्या है, अग्नि का ही एक रूप समझ लीजिए, तो इसको बोले आग्नेय चट्टान। अब देखो जब ये ठोस हो गया, आग्नेय चट्टान के रूप में बन गया, तो ये क्या करेगा, यह Jwalamukhi, Jwalamukhi डॉट का निर्माण करेगा, Jwalamukhi डॉट। प्रश्न आएगा कि Jwalamukhi डॉट क्या है, तो जब ध्यान दीजिए, जब Jwalamukhi का मुख बंद हो जाए तो उसको बोलते हैं Jwalamukhi डॉट। इसका मतलब देखो डॉट आपने देखा होगा, जो पहले अभी भी कुछ जो है कि मेडिसिन आती हैं जो कि कांच की शीशी में आती हैं और उस पर क्या लगता है, एक ढक्कन लगा रहता है, तो उसी को कई जगह है ना बॉटल डॉट भी बोला जाता है। डॉट का मतलब होता है जो चीज किसी छिद्र को बंद करने की क्षमता रखती है, जो चीज किसी चीज को बंद करने की क्षमता रखती है, तो इसको क्या बोलेंगे, Jwalamukhi डॉट। क्लियर हो गया, बता लेंगे।
प्लीज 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 सब लोग बताइए, क्लियर है यहां तक बता लेंगे कि नहीं? तो ज्वालामुखी डॉट या ज्वालामुखी प्लग इसको बोलते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे भाई ये ज्वालामुखी प्लग क्या होता है या डॉट क्या होता है, तो इसको बता दे। और ये देखो, यह जो ज्वालामुखी का यह भाग है, इसको हमने क्या नाम दिया? ज्वालामुखी पाइप, ठीक है। इसको हमने क्या नाम दिया? ज्वालामुखी पाइप, ठीक है। ये हो गया। अब यह जो क्रेटर बन गया, ये ठंडा हो गया, ये बन गया क्रेटर। मेरा पॉइंट ये है कि जब ये ठोस होकर ठंडा होकर ठंडा होकर ठोस हो गया है, फिर से यहां पर क्या होगा, मैग्मा दोबारा बनेगा नीचे, और दोबारा जब मैग्मा फिर से ऊपर आएगा तो इसी रास्ते से होकर आएगा। धीरे धीरे मैग्मा फिर से तोड़ता हुआ यहां पर पहुंचेगा, और जब मैग्मा फिर से यहां पर पहुंचेगा तो इसको क्या बन चुका है, यहां पर डॉट लग चुका है, ढक्कन बन चुका है, लग चुका है। अब इसको क्या करेगा, तोड़ेगा। अब एक चीज बताइए, जब नीचे से एनर्जी आकर इस ढक्कन पर झटका मारेगी तो क्या यह इतना ही भाग टूटेगा या फिर यह जो है कि इसका और भाग टूटेगा? तो जब इसमें से नीचे से झटका लगता है तो यह क्या हो जाता है, विस्फोट कर जाता है और इसका बड़ा हिस्सा टूटकर विस्फोट होकर बिखर जाता है। तो जब इससे क्या हो गया, क्रेटर का आकार विस्फोट के कारण, क्रेटर का जो आकार है वह क्या हो गया, विस्फोट के कारण, ठीक है, वह विस्फोट, ठीक है, विस्फोट के कारण क्या हो जाएगा, जब बड़ा हो जाएगा तो उसी को हम बोलेंगे कॉल्डेरा, इसको हम बोलेंगे कॉल्डेरा, ठीक है। तो क्रेटर से कॉल्डेरा कब बनेगा, जब क्रेटर में क्या होगा, विस्फोट होगा। हालांकि कॉल्डेरा बनने की एक और कंडीशन बताई जाती है। मान लो यह है क्रेटर, तो क्रेटर में जब विस्फोट होगा तो इसका आकार क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, और इसको हम बोलेंगे कॉल्डेरा। लेकिन इस कॉल्डेरा को बनने का एक और तरीका बताया जाता है। जो क्रेटर है, अब यह गड्ढे नुमा भाग है, है ना, जैसे ऐसे इसका मुंह हो गया, इधर इसी से निकल रहा था मैग्मा, ठंडा हो गया, और ठंडा होकर क्या हो जाएगा, यह एक ढक्कन के रूप में एकदम बंद कर दिया इसने, नीचे क्या है, ज्वालामुखी नली है। अब इस गड्ढे नुमा अर्थात क्रेटर में इसके मुख में पानी भर जाता है। तो जब क्रेटर में क्या होता है, पानी भर जाता है, तो इसको बोलते हैं क्रेटर झील। समझिएगा, क्रेटर झील। अब मेरा जो प्रश्न है जिसका उत्तर आपको कमेंट में देना है, क्या आप किसी क्रेटर झील को जानते हैं? क्या आपने किसी क्रेटर झील का नाम सुना है? तो आप सब लोग जरूर जानते हैं। तो हमने कहा क्रेटर झील का निर्माण करेगा।
कई बार क्या होता है, यह जो ढक्कन नुमा भाग है, ये क्रेटर है, ये ज्वालामुखी का जो मुख है, इसमें पानी भरता चला जाता है, क्रेटर झील बन जाता है। अब ये जो पानी है वहां की चट्टानों के साथ रासायनिक क्रिया करके उन चट्टानों को कमजोर करता है, और पानी है तो उसमें क्या है, भार भी है। अब देखो क्या होता है कि क्रेटर पर जब ज्यादा भार पड़ता है या फिर पानी का दबाव पड़ता है तो क्रेटर क्या हो जाता है, धंस जाता है। और जब धंस जाता है फिर से इसका आकार क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। और जब आकार इसका बड़ा हो जाएगा तो इसको हम बोलेंगे कॉल्डेरा। इसका मतलब यह है कि देखो इस तरह से भी कॉल्डेरा बन रहा है, इस तरह से भी कॉल्डेरा बन रहा है। तो कॉल्डेरा का जो निर्माण, क्रेटर से कॉल्डेरा का जो निर्माण होता है वो दो रूपों में हो सकता है, या तो विस्फोट के कारण या फिर धसाव के कारण। अधिक जो संभावना बताई जाती है जिस पर सहमति है वह है विस्फोट के कारण, अर्थात नीचे से जब मैग्मा दोबारा आएगा वह क्रेटर को तोड़कर बाहर आएगा, तो इसी को बोला जाता है ज्वालामुखी क्रेटर और इसी को बोला जाता है ज्वालामुखी कॉल्डेरा। क्लियर है क्या? यहां तक समझ पाए? यहां तक क्लियर है? चलो अब देखिए, इसको मैं मिटा दूं, मैं इसको मिटा दूं। अच्छा चलो अब देखो कॉल्डेरा बन गया है ना, तो कॉल्डेरा का जो आकार है वह क्या है, बड़ा होता है। लेकिन अगर कॉल्डेरा में भी पुनः विस्फोट हो जाए, पुनः क्या हो जाए, विस्फोट हो जाए, तो क्या हो जाएगा, कॉल्डेरा का जो आकार है और बड़ा हो जाएगा, तो इसको बोलेंगे सुपर कॉल्डेरा, इसको बोलेंगे सुपर कॉल्डेरा। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भैया कॉल्डेरा तो समझ में आ गया कि क्रेटर का बड़ा आकार, लेकिन सुपर कॉल्डेरा क्या होता है, उसमें सुपर क्या होता है, तो कह देना कि जब क्रेटर का आकार और बड़ा हो जाए तो उसको हम बोलते हैं सुपर कॉल्डेरा। और सुपर कॉल्डेरा में अगर आप कुछ पर्वतों का नाम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, जैसे क्राकातोआ ज्वालामुखी। अच्छा, ये जितनी ज्वालामुखियां हैं सब मैं मैपिंग के माध्यम से करवाऊंगा। मेरा क्लास जो होता है वह रटने के पर्पस से नहीं होता, समझने के पर्पस से होता है। अगर आप UPSC CSE के क्वेश्चंस देखते हैं तो सभी क्वेश्चंस का यहाँ उत्तर मिलेगा, लेकिन अगर आपको यही नहीं पता कि क्वेश्चन कैसे आते हैं और अगर आप केवल फैक्ट ढूंढने आए हो तो हो सकता है आप मेरी क्लास में निराश हो जाओ। लेकिन निराश मत होना, मैं सब कुछ फैक्ट एक भी नहीं छोड़ूंगा, लेकिन फैक्ट को कैसे डिलीवर करना है वह कॉन्सेप्ट के साथ, और वो कॉन्सेप्ट कब आएगा, जब वह टॉपिक मैं कॉन्सेप्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो क्राकातोआ देख लीजिए, माउंट विसुवियस जो है वहां पर चले जाइए, और यूएसए का जो अलास्का क्षेत्र है वहां पर चले जाइए, तो आपको क्या मिलेगा, वहां पर सुपर कॉल्डेरा देखने को मिलेगा। ठीक है, क्लियर है? क्लियर क्लियर सब लोग बता दीजिए। शिवम राजपूत सर थोड़ा सा कमेंट पर भी नजर दीजिए। मैं कमेंट पे क्या नजर दूं बच्चे? आ, कुछ लोग जो है कि सिर्फ बात करने के लिए आते हैं, तो आप लोग अपना चैट बंद कर लो बच्चे, आप अपना ना लाइव जो होता है इसको बंद कर लीजिए। अब देखो बच्चों, मैं रिक्वेस्ट ही कर सकता हूं ना, और मैं तो एक सोचिए किसी Educator को अगर रिक्वेस्ट करना पड़े तो कितनी शर्म की बात है, है ना। लेकिन मैं तो हमेशा करते कहता रहता हूं कि भाई मैं पढ़ाने के लिए आया हूं, पढ़ लो, सपना साकार कर लो। लेकिन कुछ लोग नहीं समझते हैं तो वो नहीं समझेंगे ना बच्चे, है ना। सेशन को लाइक और शेयर करते रहिएगा। सर क्राकातोआ और क्या लिखा है? हाँ देखो क्राकातोआ लिखा है, विसुवियस लिखा है, और यूएसए का अलास्का, यूएसए का अलास्का, यहां पर आपको सुपर जो है कॉल्डेरा देखने को मिलेगा। ठीक है, चलो अब हमने देख लिया, क्रेटर समझ लिया, कॉल्डेरा समझ लिया। इसको मैं हटा रहा हूं, ठीक है, इसको मैं हटा दे रहा हूं। यहां पर एक सेकेंड दीजिएगा, ठीक, यहां पर आ लेते हैं, ठीक है, ठीक है। एक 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 इमेज और बनाइए, एक इमेज और बनाइए, ठीक है। यहां पर मैग्मा है, यह मैग्मा क्या किया, यहां से होकर ऊपर की ओर आया और ऊपर की ओर बना तो इसको हमने बोला क्रेटर, इसको हमने बोला क्रेटर। अब देखिएगा, अब ये जो क्रेटर बना है एक बार तो बन गया, और इस क्रेटर का ही आकार, इस क्रेटर का ही आकार क्या हो जाएगा, जब बड़ा हो जाएगा तो इसको आप बोल देंगे ये हो गया कॉल्डेरा।
और जब कोल्डेरा का भी आकार क्या हो जाएगा, और बड़ा हो जाएगा, इसको ऐसे कर लेते हैं। तो अच्छा देखिए, मैं नीचे की ओर बना रहा हूं, जमीन के नीचे मतलब गड्ढे का थोड़ा सा आकार बढ़ेगा, इतना नीचे तक नहीं जाएगा, लेकिन ऊपर मेरे पास ऐसा थ्री डी इमेज तो है नहीं, सिर्फ मैं यहां पर बना दूं तो आकार में बड़ा कर रहा हूं। तो जब कॉल्डेरा का क्या होगा, आकार बड़ा हो जाएगा, तो इसको बोलेंगे सुपर कॉल्डेरा, ठीक है, सुपर कॉल्डेरा। अब मेरा जो पॉइंट है वो समझिए, यहां पर आइए और उसको हम इस कलर से ले लेते हैं। अब यहां पर जब मैग्मा यह निकलेगा और एक क्रेटर पर आकर टकराएगा, तो क्या मैग्मा के निकलने की, जब भी दोबारा मैग्मा निकलेगा तो क्या मैग्मा के निकलने की, मैग्मा के निकलने की जो क्षमता होती है क्या हमेशा एक समान होती है? क्या हमेशा एक समान होती है? तो आप कहेंगे नहीं, हमेशा एक समान नहीं होती। जैसे आपने देखा होगा कि गैस में जब सी, आ, कुकर में हम बनाते हैं और कुकर में जब गैस बनता है वो सीटी लगाता है, एक बार वो सीटी दे लेगा, वो खूब ज्यादा सीटी दे लिया, लेकिन उसके बाद भी वह सीटी क्या करता है, कूदता रहता है, अर्थात धीरे धीरे उसके नीचे से उसको गैस और मिल रही है। ठीक इसी तरह से क्या होगा, जब एक बार तो मैग्मा निकल गया, लेकिन मैग्मा फिर से बार-बार निकलेगा और बार-बार निकलकर वह छोटा-छोटा छिद्र का निर्माण करेगा, छोटे-छोटे छिद्रों का निर्माण, पूरे क्रेटर में विस्फोट नहीं कर पाएगा या पूरे क्रेटर को नहीं तोड़ पाएगा। इसको कैसे समझें, आपने देखा होगा कि पानी बहता है, कोई नाली है, पानी बह रहा है, आपने क्या किया, कहीं से मिट्टी काटा, समझना, मिट्टी काटा और पानी को रोकने के लिए आपने मिट्टी का ढेर लगा दिया। अब पानी आता है और कई बार उसी बीच में से छिद्र कर देता है और छेद करके आगे बढ़ जाता है, देखा होगा। तो छोटे-छोटे, हमेशा एक साथ तो पूरे मिट्टी को नहीं काटेगा, बीच-बीच में छेद कर देता है। ठीक इसी तरह से क्रेटर में जब आगे चलकर छोटे-छोटे विस्फोट होते रहते हैं तो क्रेटर के अंदर, एक क्रेटर के अंदर ही जब कई क्रेटर बन जाते हैं, कई क्रेटर बन जाते हैं, तो इस क्रेटर को जब कई क्रे-, एक क्रेटर में कई क्रेटर बन जाएंगे तो इसको बोलते हैं घोंसलादार क्रेटर, इसको बोलते हैं घोंसलादार क्रेटर। क्लियर? तो घोंसलादार क्रेटर कैसे, घोंसले में क्या होता है, कई छिद्र होते हैं, आपने देखा होगा। तो ठीक इसी तरह से ये क्या होता है, घोंसलेदार क्रेटर। क्लियर है? अब बता ले जाएंगे इसको, समझा ले जाएंगे ना, ठीक। अच्छा एक सेकेंड, एक सेकंड देना बच्चों, है ना, ठीक। एक इमेज ढूंढ रहा हूं, शायद मिल जाए। यहां पर आई, ठीक है, ये मैं इसको मिटा रहा हूं, ठीक है, इसको मिटा दे रहा हूं, है ना, इसको मिटा। तो हमने देखिए अभी तक जो हमने डिस्कस किया उसमें हमने देखा कि कहीं से मैग्मा निकलेगा, तो ये रहा आप, ये रहा आपका क्रेटर, ठीक है, और क्रेटर से क्या होगा, दोनों तरफ लावा निकलेगा। अब देखो ये लावा निकल रहा है दोनों तरफ, ठीक है, ये लावा निकल रहा है। अब जब ये लावा निकल रहा है तो आप देखिए क्या ये आ, जो आइसक्रीम हम लोग खाते हैं, आइसक्रीम का जो कोन होता है, क्या उसी के रूप में नहीं है? तो जब कहीं से लावा निकलकर बार बार निकलता रहेगा, ठंडा होता रहेगा, निकलता रहेगा, ठंडा होता रहेगा, तो इस तरह से यहां पर क्या होता है, ज्वालामुखी शंकु का निर्माण होता है। ज्वालामुखी शंकु का निर्माण, इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ इस रूप में, ठीक है, कुछ इस रूप में, ये देखिए यहां से मैग्मा आया, यहां से मैग्मा आया, यहां से मैग्मा निकला, और मैग्मा निकलकर ऐसे क्या हो रहा है, ठंडा हो रहा है, और धीरे धीरे इसका आकार क्या होगा, ऐसे बढ़ता चला जाएगा। और जब इसका आकार ऐसे बढ़ता चला जाए तो इसी को बोलते हैं ज्वालामुखी शंकु, ज्वालामुखी शंकु। अभी जो ज्वालामुखी शंकु है, जब इसका आकार बढ़ जाता है और इसकी ऊंचाई बहुत ज्यादा हो जाती है तो ये ज्वालामुखी पर्वत के रूप में हो जाता है। तो मेरा यहां पॉइंट ये है कि यह जो शंकु है, यह ज्वालामुखी शंकु है, ये कैसे मिल बनता है? जब क्या होगा, लावा निकलेगा और लावा बार बार निकलकर, बार बार लावा निकलकर क्या होगा, ठंडा होगा। और जब बार बार निकलकर ठंडा होगा तो एक शंकु के आकार की, शंकु के आकार की संरचना का यह निर्माण करेगा। अब ये जो शंकु है, ये जो शंकु है, इसमें अगर निकलने वाला लावा, इसमें निकलने वाला लावा अगर क्या होगा, गाढ़ा होगा, तो ऊंचे शंकु का निर्माण होगा, ऊंचे शंकु का निर्माण होगा, और इसको बोलेंगे लावा शंकु, इसको बोलेंगे लावा शंकु। ठीक, अगर ये जो शंकु है इसमें क्या हो, पतला लावा निकलेगा, पतला लावा निकले, और पतले लावा के साथ, पतले लावा के साथ इसमें राख भी निकले, समझिएगा, पतला लावा और राख दोनों निकले तो इसको बोलेंगे मिश्रित शंकु, मिश्रित। और मिश्रित शंकु क्यों बोल रहे हैं, क्या मिश्रण? शंकु तो सामान्यतः किससे बनता है, लावा से बनता है, इसमें लावा के साथ राख भी है। अगर इसमें क्या हो, अगर केवल राख की मात्रा या फिर ठोस पदार्थ की मात्रा, ठीक है, ज्यादा हो और यहां पर लावा का अनुपात ना के बराबर हो, लावा का अनुपात ना के बराबर हो, तो इसको बोलेंगे सिंडर या फिर राख शंकु, सिंडर या राख शंकु। क्लियर? ये तीनों शंकु क्लियर हो गए? प्लीज बता दीजिए, सब लोग बताइए क्या यह क्लियर कर पाए हम लोग? जल्दी जल्दी बताओ बच्चों, जल्दी जल्दी बताओ। अच्छा आज आठ बजे, ठीक है, ध्यान दे लीजिएगा, अभी कुछ एट पीएम पर है ना, एट पीएम पर हम जो है कि महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत वाला जो टॉपिक है डिस्कस करेंगे, जो इसके आगे का चैप्टर है। क्लियर है यहां तक? पूनम यादव के सर एक बार और बताइए, ध्यान से पढ़ो बच्चे। अब देखो, जब नीचे से मैग्मा, मैग्मा चैम्बर से बाहर निकलेगा तो क्रेटर से जब मैग्मा निकलता रहता है, ठंडा होता है, निकलता है। जैसे आपने देखा होगा, हम लोग दीपावली के समय क्या करते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं, तो मोमबत्ती टपकता रहता है और वह एक ढेर के रूप में जमा होता रहता है। ठीक इसी तरह से यहां से मैग्मा निकलेगा और ठंड गिरेगा, फ्लो होगा और इस तरह से क्या होगा, एक ऊंचे शंकु के आकार की संरचना का निर्माण कर देगा। तो इस, इसका निर्माण चूंकि ज्वालामुखी से हुआ है, इसको बोलेंगे ज्वालामुखी शंकु। अब ये जो ज्वालामुखी शंकु है, अगर ये गाढ़े लावा से बना हुआ है तो इसको बोलेंगे लावा शंकु। अगर यह इसमें निकलने वाला जो लावा है पतला है और राख है, कुछ और पदार्थ है, ठोस पदार्थ है, इससे मिलकर यह शंकु बना है तो इसको बोलेंगे जो है कि मिश्रित शंकु। और अगर वहां पर लावा नहीं निकल पा रहा, बार बार विस्फोट हो रहा है, राख धूल कण निकल रहा है, तो इसको बोलेंगे सिंडर या राख शंकु। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? क्लियर? चलो अब देखिए यहां पर आइए, कुछ और चीजों को समझिए। जब कहीं पर ज्वालामुखी क्रिया होगी, जब भी कहीं पर ज्वालामुखी क्रिया होगी तो ज्वालामुखी क्रिया में क्या होगा, मैग्मा निकलेगा, मैग्मा निकलेगा। अभी बताओ, मैग्मा प्रत्यक्ष तौर पर, प्रत्यक्ष तौर पर सबसे पहले तो नहीं आएगा, सबसे पहले सतह पर तो नहीं आएगा।
सबसे पहले सतह पर नहीं। क्यों, इसको समझिए। अब एक बात बताइए, यह जो कोई पत, जो है कि पर्वतीय भाग है, इस पर्वतीय भाग पर वर्षा होती होगी, होती होगी, जल कुछ रिस कर नीचे की ओर जाता होगा। अब इसके बॉटम से, इसके जड़ के अंदर से जब मैग्मा निकलने का प्रयास करेगा और यहां पर निकलेगा, तो सबसे पहले क्या होगा, उन चट्टानों में जो पानी होगा वह ऊपर की ओर आएगा कि नहीं, भाप के रूप में, गैस के रूप में आएगा। तो देखिए क्या होता है कि जब नीचे से टेम्परेचर ऊपर की ओर आता है तो ऊपर की परतों में देखो, इतना मोटा मान लो हमारा स्थलीय भाग है, तो स्थल भाग के ऊपर वाले भाग में ही तो क्या होता है, पानी होता है। हम हैंडपंप से जो पानी निकालते हैं वो क्या 100 किलोमीटर गहराई से निकालते हैं क्या? वो ऊपर की ही तो मिट्टी की परत में है। अब ये जब क्या होता है, नीचे से ज्वालामुखी कहां गया, एक सेकंड, हाँ तो देखिए जब नीचे से मैग्मा ऊपर की ओर आएगा तो सबसे पहले मैग्मा नहीं आएगा, बल्कि वह सतह के सतह के ऊपरी भाग में स्थित, ऊपरी भाग में स्थित जल को क्या करेगा, जल को वह गर्म कर देगा। जल क्या हो जाएगा, मैग्मा के प्रभाव में आके बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा और जल जल जो है कि गर्म होकर ऊपर की ओर आएगा। और जब जल गर्म होकर ऊपर की ओर आएगा तो इसको बोलते हैं गीजर, इसको बोलते हैं गीजर। तो जैसे मैंने कल भी आपको एग्जाम्पल दिया था कि किसी पर्वतीय भाग को देखने आप गए हो और आपको वहां पर अचानक गर्म जल निकलना लगे तो समझ जाइएगा कि वहां ठीक नहीं है। ये जो गर्म जल निकल रहा है, इसके इसको गर्म कौन कर रहा है, नीचे से आता हुआ मैग्मा, तो वहां से भाग लेना। तो गीजर क्या होता है इसको बता देंगे। एक और शब्द होता है वह है धुआरे, धुआरे, ठीक है, धुआरे। ये भी पूछा जा सकता है धुआरे क्या होता है। अब देखो जब लावा निकल गया, लावा बाहर आ गया, तो जब लावा कहीं से भी, चाहे वो दरार के माध्यम से निकला हो या केंद्रीय प्रकार की ज्वालामुखी से निकला हो, लावा जब बाहर आ गया है तो धीरे धीरे क्या होगा, वह वायुमंडल की वायुमंडल की ठंडी से क्या होगा, ठंडा होने का प्रयास करेगा। वायुमंडल की ठंडी से वो क्या होगा, ठंडा होगा। अब एक चीज बताना, जब लावा क्या होगा, ठंडा होगा, तो उसमें से धुआं उठेगा कि नहीं, उसमें से धुआं उठेगा कि नहीं। जैसे आप दाल लेते हो, दूध लेते हो, सब्जी लेते हो, उसको आप अपने बर्तन में से निकाला, कढ़ाई में से निकाला, कुकर से निकाला और टेबल पर लेकर आते हो, उसमें से भाप उठता है कि नहीं, उठता है ना। ठीक इसी तरह से जब मैग्मा, लावा क्या होता है, ठंडा होता है, तो ठंडे होने के क्रम में जो उससे धुआं उठता है उसी को बोला जाता है धुआरा।
धुआरा, धुआरा किसका प्रतीक है? धुआरा जो है वह किसका प्रतीक है? वह प्रतीक इस चीज का है कि भैया अब यहां पर मैग्मा क्या हो चुका है, निकल चुका है, मैग्मा अब ठंडा हो रहा है। तो अगर वहां पर एक बार मैग्मा निकलकर ठंडा हो रहा है, इसका मतलब जो विस्फोट होना था वह हो चुका है। तो धुआरा कहां होगा कि जब भी किसी आप सक्रिय ज्वालामुखी क्षेत्र में जाएं और आपको दूर से दूर से धुआं उठता हुआ दिखाई दे तो समझ जाइएगा कि वहां पर विस्फोट हो चुका है, अब विस्फोट होने की संभावना कम हो चुकी है। क्योंकि एक बार जब विस्फोट हो जाता है तो मैग्मा इतना ज्यादा नहीं है कि वो बार-बार विस्फोट ही करता रहे, आज किया कल करे परसों करे, ऐसा नहीं। मैग्मा विस्फोट करता है, कुछ दिनों तक मैग्मा निकलेगा, फिर ठंडा हो जाता है। क्लियर यहां तक समझ पाए क्या हम लोग? यहां तक समझ पाए? प्लीज बता दीजिए, सब लोग समझ पाए? शिवम राजपूत कह रहे हैं किसी का आ, मतलब कोई रिश्ता उन्होंने जोड़ लिया है, वो किसी का संबोधन कर रहे हैं। रिश्ते भी कितने जल्दी बन जाते हैं ना, है ना। चल आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक है। तो ये हमने देखा, ये कुछ जो आकृतियां हमें ऊपर की ओर दिख रही हैं। एक सेकेंड, ठीक है, अगला देखिए। अब मैंने आपको यही बताया था कि जब मैग्मा क्या हो, मैग्मा गाढ़ा होगा और वह किसी पर्वतीय भाग पर निकलेगा, पर्वतीय भाग पर निकले और पर्वतीय भाग पर वह बार-बार मैग्मा निकले, बार-बार निकले। तो चूंकि पहले से ही पर्वतीय भाग है जो सतह से ये क्या रखता है, ऊंचाई पर है, सतह से ऊंचाई पर है, और वहीं पर बार-बार क्या होगा, जब मैग्मा निकलेगा और यह मैग्मा क्या होगा, ठंडा होगा, तो इससे क्या करेगा, यहां पर बनेगा ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत। ये ज्वालामुखी पर्वत आपको कहां देखने को मिलेंगे? ये ज्वालामुखी पर्वत आपको बलित पर्वतीय क्षेत्र में, बलित पर्वतीय क्षेत्र में, जैसे रॉकीज और एंडीज पर्वत इसके बड़े अच्छे उदाहरण हैं। बलित पर्वत का मतलब आगे मैं बताऊंगा। देखो जो रॉकीज और एंडीज है ना, या जो हमारा हिमालय है, यह कैसे बना हुआ है, यहां पर जो पहले मिट्टी थी ना उस पर दबाव पड़ा है। ठीक उसी तरह से एक मेरा फेवरेट एग्जाम्पल होता है सूजी का हलवा। सूजी का हलवा ढेर सारा बनाओ, वह अभी पूरी तरह से जब तक ठंडा ना हो उससे पहले दोनों हाथों में ग्लव्स पहनिए और ग्लव्स पहनकर उसको दबाइए। वह अब जैसे जैसे इतनी दूर का हलवा जैसे जैसे दबाओगे ऊपर की ओर उठता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि आप उस पर बल डाल रहे हो। ठीक इसी तरह से आज जहां पर पर्वतीय भाग हैं वहां पर अवसाद हुआ करता था, उसी अवसाद पर बलन की क्रिया के द्वारा जो पर्वत बने हैं जिसमें रॉकीज, एंडीज और हिमालय भी है, इनको बलित पर्वत बोलते हैं। और इसी रॉकीज और एंडीज में आप देखेंगे तो विश्व के सबसे ऊंचे आपको ज्वालामुखी पर्वत दिखाई देंगे। तो ज्वालामुखी पर्वत किस चीज का प्रतीक है? ज्वालामुखी पर्वत प्रतीक इस चीज के हैं कि यहां पर लावा जो है वह बार-बार निकल रहा है और बार-बार निकलने वाला जो लावा है वह क्या है? गाढ़ा है, और इसी के कारण वो उसकी ऊंचाई बढ़ती चली जाती है और ऊंचे उठे भागों को ही हम पर्वत बोलते हैं। क्योंकि यहां पर पर्वत का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से हो रहा है, इसलिए इसको ज्वालामुखी पर्वत बोलेंगे। तो जब हम एंडीज पर्वत में जाएंगे तो हम यहां पर देखेंगे कोटोपैक्सी। आगे मैं आपको मैपिंग कराऊंगा, पूरा एक एक जो है कि महाद्वीप घुमा कर लाऊंगा, फ्री में घुमा के लाऊंगा, कोई उसके लिए चार्ज नहीं लगेगा। सभी लोकेशन को दिखाऊंगा। कोटोपैक्सी देखेंगे, इक्वाडोर देखेंगे, चिम्ब्रेंजो देखेंगे, रॉकीज वाले पर्वतीय क्षेत्र में हम अलास्का पर्वतीय क्षेत्र देखेंगे, माउंट रेनियर देखेंगे, माउंट हुड देखेंगे, सास्ता देखेंगे, सब क्या है? ज्वालामुखी पर्वत के भाग। लेकिन अगर यह जो निकलने वाला मैग्मा है, अगर ये क्या होगा, ये पतला होगा तो क्या करेगा, दूर तक फैल जाएगा, और जब दूर तक फैल जाएगा तो ये क्या करेगा, पठार का निर्माण करेगा। और कल मैंने आपको बताया था, दक्कन का पठार ले लीजिए, है ना, ब्राजील का पठार ले लीजिए, आप जो है कि लॉरेंशिया का पठार ले लीजिए, ठीक है, आप जो है कि कोलंबिया का पठार ले लीजिए, ये सब क्या हैं आपके इसी का एग्जाम्पल है। इन सब पठारों पर आप क्या देखेंगे, चूंकि पठार का निर्माण किससे हुआ है, मैग्मा से हुआ है, और इस मैग्मा में क्या मिलते हैं, खनिज मिलते हैं। इसी के कारण आप जितने भी पठार देखेंगे इसमें खनिज की क्या होगी, पठारों में खनिज की अधिकता देखने को मिलती है। क्लियर, यहां तक क्लियर?
क्लियर हो गया यहां तक? तो ज्वालामुखी पठार और ज्वालामुखी पर्वत। अब ये तो हमने उन बात की उन आकृतियों के विषय में जो कहां बन रहे थे, यह पृथ्वी के सतह के ऊपर। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि भैया सिर्फ आकृतियां सतह से ऊपर नहीं बनती बल्कि अंदर भी बनती हैं, और इन आकृतियों को हमने आंतरिक स्थलाकृति नाम दिया था। अब हम क्या करते हैं, आंतरिक स्थलाकृतियों को बनाते हैं। अब आंतरिक स्थलाकृतियों को मैं एक इमेज में बना रहा हूं, आप भी क्या कीजिए इसी तरह से इमेज बना लीजिए। ठीक है, आप भी यह वाला जो फोटो है इसको बनाने का प्रयास करें। ठीक है, यह हमारा कोई स्थलीय भाग है। अब आप कहोगे स्थलीय भाग इतना मोटा होता है? जी हाँ, कई किलोमीटर का, 30 किलोमीटर की मोटाई तक होता है, उससे भी ज्यादा। अब यह स्थलीय भाग है और इसके नीचे क्या होगा, मैग्मा भरा होगा। चलिए मैग्मा को भी हम भर देते हैं। ये हमने क्या किया, मैग्मा भर दिया। ठीक है, सब लोग इस इमेज को बनाइएगा, कई आकृतियां एक साथ बनेंगे। और देखो आकृतियों को अगर रटोगे तो कभी याद नहीं होगा, मेरे साथ मेहनत करके बना लोगे तो हमेशा के लिए क्या हो जाएंगे, आकृतियां आपकी तैयार हो जाएंगी। क्लियर? ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं? अच्छा, अब देखिए ये हमारे आकृति। अब यहां से मैग्मा क्या होगा, निकलेगा। अच्छा, मैग्मा को निकालते हैं ऐसे, और मैग्मा निकलकर जब क्या करे, आंतरिक भागों में पृथ्वी की, देखो ये सतह है, ये क्या है हमारा सतह। अब सतह से जब अधिक गहराई में मैग्मा क्या हो, निकलकर ठंडा हो जाए, जो लगभग कुछ गुंबदानुमा आकार संरचना में हो, तो ऐसी आकृति को, ये जितनी भी आकृति हैं ये कौन सी हैं, आंतरिक, आंतरिक ज्वालामुखी स्थलाकृतियां। ठीक, आंतरिक ज्वालामुखी स्थलाकृतियां। ठीक, अब यह जो आकृति जैसा कि आप देख पा रहे हैं सतह से काफी गहराई में बनी है, तो सतह से जब गहराई में बनेगी तो ऐसी आकृति को बोला जाता है बैथोलिथ। इसको बोलते हैं बैथोलिथ। लिथ का मतलब होता है चट्टान, ठीक है, बैथोलिथ। अब इस चट्टान पर अभी कुछ देर के लिए रुक जाइए, मुझे एक एग्जाम्पल दीजिए, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, उसका आंसर दीजिएगा। जुबेर खान कुछ कह रहे हैं, हाँ हाँ क्या बच्चों पढ़ाई करो बच्चों, क्या आप भी सेशन को लाइक और शेयर कर लेना बच्चों। अच्छा, वो सिलेबस डाला जा चुका है, यूपीएससी का सिलेबस जो है ना वो डाला जा चुका है, बहुत से लोगों को अभी शायद वो नहीं मिल पाया तो आप उसको देख लीजिएगा, वीडियो है। आप सब लोगों ने देखा होगा कि पहले जो घी बनता था वह क्या था, दानेदार था। अब आप कहोगे कि सर दानेदार घी की बात कहां से आ गई? अरे तो घी खाना चाहिए, घी खाने से दिमाग बढ़ता है। तो पहले जो घी बनता था आपने देखा होगा उसको धीमी धीमी आंच पर हम लोग लंबे समय तक पकाते थे और उससे जो घी बनता था वह दानेदार था। आजकल जो घी बनता है, मलाई उतारा, तेजी से गर्म किया, तेजी से ठंडा किया, तो उसमें दाने नहीं पड़ते हैं। ठीक बात, ये समझ में आ गया घी वाला। अब देखो यह जो भाग है, यह जो पत्थर वाला, यह जो बैथोलिथ बना, ये क्या है, एक स्थलाकृति। जब ये कब बनेगी, जब मैग्मा, बैथोलिथ में क्या हुआ, जब मैग्मा ऊपर की ओर ना आकर वह पृथ्वी के आंतरिक भाग में ही क्या हो जाए, वह रुक जाए। और रुक जाएगा तो धीरे धीरे क्या होगा, ठंडा होगा। अब जब ये धीरे धीरे, और धीरे धीरे क्यों ठंडा होगा, क्योंकि भैया ये हीट के पास है, ये स्रोत के पास है, देख रहे हो ये मैग्मा चैम्बर के पास है, तो धीरे धीरे ठंडा होगा। तो यहां पर यह क्या बनेगा, आग्नेय चट्टान। जहां भी मैग्मा ठंडा होगा वो बनेगा आग्नेय चट्टान। लेकिन ये जो आग्नेय चट्टान है ये कहां बन रहा है, यह सतह के नीचे बन रहा है। और यह जो चट्टान बनेगा इसके जो कण होंगे वह क्या होंगे, बड़े बड़े होंगे, दानेदार होंगे। तो अब देखो जो दानेदार घी वाली बात है, आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जब मैं सभी स्थलाकृतियों को बता दूंगा कि किसके कणों का आकार सबसे बड़े बड़े होता है, तो ये दानेदार बड़े बड़े कणों का आकार वाला संरचना होती है जो बैथोलिथ। अब चूंकि बैथोलिथ क्या है, सतह के काफी नीचे है, तो यह कभी भी आपको दिखेगी नहीं। इसका मतलब है कि कोई इस पर से नदी मान लो ऐसे फ्लो करे, तो नदी के फ्लो करने से ऊपर वाला सतह का भाग कटेगा। नदी ऐसा थोड़ी करेगी कि 10 किलोमीटर गहराई में चली जाए, ऐसा तो करेगी नहीं, तो ये कभी दिखता नहीं है। इसको हमने क्या बोला, ये हो गया हमारा बैथोलिथ। अच्छा, अब ये जो मैग्मा है यहां से निकलकर ऊपर की ओर ऐसे आगे बढ़े। अब जब ऊपर की ओर आगे बढ़े और ऊपर की ओर आगे बढ़ के फिर इधर आए, इधर ऐसे, और अब देखो थोड़ा सतह के पास, अब क्या हो रहा है, यह सतह के, सतह ये है, सतह के पास फिर से क्या करे, ये गुंबद नुमा संरचना का निर्माण करे। ठीक है, फिर से क्या करे, यह गुंबद नुमा संरचना का निर्माण करे, लेकिन यह सतह के करीब में है, इसको बोलेंगे लैकोलिथ।
इसको बोलेंगे लैकोलिथ। लेकिन जरूरी थोड़ी है कि हमेशा मैग्मा इसी रूप में बने, हो सकता है मैग्मा कभी इस रूप में बन जाए, अर्थात एक गड्ढे नुमा भाग के रूप में भी तो मैग्मा बन सकता है। बन सकता है कि नहीं? बिल्कुल बन सकता है। तो इसको बोलेंगे लैपोलिथ, इसको बोलेंगे लैपोलिथ। अब एक बात बताओ कि यहां पर कोई पर्वतीय भाग है, इसके ऊपर कोई पर्वतीय भाग है ऐसे, और मैग्मा निकल कर क्या करे, यह पर्वतों के ऊपर और नीचे वाले भागों में जैसे जैसे पर्वत का रूट्स है उस तरह से ठंडा हो जाए। तो जब मैग्मा क्या होता है, पर्वतों की जड़ों में, ये है पर्वत, ये है पर्वतीय भाग, और पर्वतीय भाग के जड़ों में जब मैग्मा लहरदार रूप में एकत्रित होता है तो इसको बोलते हैं फैकोलिथ, इसको बोलते हैं फैकोलिथ। क्या ये सब चीजें हम क्लियर कर पा रहे हैं? देखो एक तरफ से बना रहा हूं और साइंटिफिक तरीके से बना रहा हूं, कुछ भी रटना नहीं है। क्लियर? क्लियर हो गया? तो बैथोलिथ और लैकोलिथ दोनों की आकृति एक जैसी, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? गहराई का। अब देखो लैकोलिथ क्या हो रहा है, ऊपर ठंडा हो रहा है, ऊपर ठंडा हो रहा है तो इसमें कणों का आकार क्या होगा? कणों का आकार छोटा होगा, कणों का जो आकार है वह क्या होगा? छोटा होगा। क्यों? क्योंकि जल्दी से ठंडा हो जाएगा। किसके तुलना? बैथोलिथ। अब लैकोलिथ के अपोजिट जब बेसिन या ढाल के रूप में कोई स्थलाकृति बनती है तो उसको बोलते हैं लोपोलिथ, और जब इस रूप में इस संरचना बनती है तो इसको बोलते हैं फैकोलिथ। अच्छा, ये हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, कोई जरूरी थोड़ी है कि इसी रूप में लावा निकले? लावा निकलकर ऐसे भी तो ठंडा हो सकता है कि नहीं? लावा ऐसे निकला और ऐसे निकलकर इस तरह से क्षैतिज रूप में क्या हो गया? ठंडा हो गया, है ना। ऐसे लावा निकला और यहां पर क्या था, कमजोर चट्टाने थी और अंदर की ओर क्या कर गया, लावा प्रवेश कर गया। ठीक है, लावा क्या हो गया, प्रवेश कर गया। तो जब लावा का जमाव इस रूप में होगा तो इसको बोलेंगे सिल। अच्छा, अब ये जो देखो सिल की क्या है, मोटाई जो है कि ज्यादा है, लेकिन कई बार क्या होगा, लावा ऐसे ही क्षैतिज रूप में होगा लेकिन उसकी मोटाई ज्यादा नहीं होगी, तो उसको बोलेंगे सीट।
देखो सीट और सिल को कैसे याद रखना, आप सब लोगों ने देखा है आपके घर में चटनी पीसने के लिए सिल होगा, पत्थर का मोटा भाग, और जो पेपर होता है ना, जो लूज पेपर आप वाइट पेपर लेते हो आ, तो वो एक सिंगल सिंगल, तो आप जब पेपर लेने जाते हो तो कहना भैया पेपर सीट दे दो, जिस पर हम लिखते हैं ना ब्लैंक पेपर होता है, उसको बोलते हैं पेपर सीट। पेपर सीट में पतले पतले पेपर। तो इसी तरह से सिल के अपेक्षाकृत कम पतले भाग को आ, क्या बोला जाता है, सीट बोला जाता है। तो सिल और सीट भी क्या है, ये भी पृथ्वी के अंदर बनने वाली आकृति है, लेकिन यह क्षैतिज रूप में होती है और इसका ये सब। अब एक और आकृति बन सकती है, और आकृति मान लो कुछ ऐसे बने, कहां बनाए, हम्म, मान लो यहां पर लावा निकले और लावा निकलकर इस तरह से क्या हो जाए, ठंडा हो जाए, इस तरह से ठंडा हो जाए। अब देखो जैसे खम, जैसे खंबा नहीं होता है, कोई खंबे के आकार का इस तरह से जब ऊर्ध्वाधर कहीं पर लावा का जमाव हो जाता है तो इसको बोलते हैं डाइक, इसको बोलते हैं डाइक। और डाइक के पतले भाग को बोला जाता है, सॉरी डाइक के पतले भाग को बोला जाता है, सॉरी छोटे भाग को स्टॉक। जैसे कोई खंबा है, खंबे जैसी संरचना जब पृथ्वी के अंदर आपको दिखे तो समझ जाइएगा वो डाइक है, खंबा जैसा। और खंबे का आकार अगर छोटा है, मतलब ऐसे समझ लो कुछ इतना ही बड़ा है, तो इसको बोलेंगे स्टॉक। क्लियर? ये जितनी स्थलाकृतियां हैं क्लियर हो गई क्या? ये सब स्थलाकृतियां क्लियर हो गई? सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, क्या यहां तक क्लियर हो गया? साइड में हट गया हूं, नोट कर लो। अच्छा, कुछ लोगों को स्क्रीनशॉट लेना होता है। देखो वैसे तो मैं स्क्रीनशॉट के पक्ष में नहीं होता हूं, लेकिन फिर भी आप कहते हो तो लो। मैं तो बिल्कुल नहीं चाहता हूं कि स्क्रीनशॉट से आप काम चलाओ, मेरा तो मानना है आपको मेहनत करना चाहिए। ठीक है, चलो आगे आ जाए। अब आ जाते हैं हम, अब आ जाते हैं Jwalamukhi के डिस्ट्रीब्यूशन पे। अच्छा, पहले इस चीज को देखिए, कल भी मैंने आपको बताया था। मान लो यहां पर क्या है, ये लिक्विड भरा हुआ है, मैग्मा है, समझिएगा ये है मैग्मा।
अब हम Jwalamukhi का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन को हम थोड़ा संक्षेप में देखेंगे। अब आप कहोगे क्यों सर आप जल्दी निपटाना चाहते हो? बिल्कुल भी नहीं, मैं क्यों जल्दी निपटाऊंगा, मैं तो आपको सही से समझाना चाहता हूं। इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है हम जो पढ़ेंगे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के साथ, लेकिन ऐसा नहीं कि मैं स्किप करूंगा, मैं आपको बताऊंगा। समझिए, यहां पर आइए, मैं वही डिस्ट्रीब्यूशन ही आपको बता रहा हूं। ये देखो मैग्मा है। अब मुझे एक बात बताओ, ये मैग्मा है जिसका टेम्परेचर 1200 डिग्री से 1600 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, 1200 डिग्री से 1600 डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर है, ठीक। अगर आप इस टेम्परेचर पर कुछ चट्टान को डाल दोगे, जैसे लोहा ही डाल दो, तो पिघल जाएगा कि नहीं? क्या लोहा पिघल जाएगा कि नहीं बताइए। तो आप कहेंगे कि सर बिल्कुल पिघल जाएगा, लोहा भी क्या होगा, बिल्कुल पिघल जाएगा। अब देखो, अब इसी पर क्या करो, एक चीज करो कि मान लो यहां से ये एक स्थलीय भाग ऐसे, ठीक, और यहां से भी एक स्थलीय भाग ऐसे आए, और दोनों जब करीब आएंगे तो क्या होगा, टकराएंगे, और टकरा कर क्या होगा, कोई ना कोई एक भाग नीचे की ओर जाएगा। जैसे आपने देखा होगा दो बैल क्या होते हैं, एक दूसरे से टकराते हैं, तो जो भारी बैल होता है हल्के बैल को सींग से उठाकर ऊपर की ओर फेंक देता है, फेंक देता है। अब देखो ये वाला जो भाग है जब टकराकर नीचे की ओर गया तो ये क्या होगा, गलेगा कि नहीं, गलेगा, और गलेगा तो मैग्मा का निर्माण होगा। तो हमारी पृथ्वी के बहुत बड़े हिस्से में, हमारी पृथ्वी के बहुत बड़े हिस्से में यही चीज होता है। जहां जहां पर इस तरह से दो टुकड़े टकराते हैं और एक टुकड़ा जाकर नीचे की ओर गलता है, वहां पर ये जो गला हुआ पदार्थ है मैग्मा, ये जो कोई टुकड़ा गया अंदर की ओर जाकर गलेगा, तो गला हुआ पदार्थ कहां जाएगा, ऊपर आने की ओर का प्रयास करेगा। और जब यह ऊपर आने का प्रयास करेगा तो यहां पर क्या होगा, मैग्मा निकलेगा, और यह मैग्मा क्या करेगा, Jwalamukhi के रूप में निकलेगा, और इसी को बोलते हैं रिंग ऑफ फायर। ये जो पूरा आप रेड कलर का एरिया देख रहे हो, यहां पर कुछ स्थलीय भाग या कुछ ठोस भाग टकराते हैं। क्यों टकराते हैं, क्यों यह मैग्मा निकलता है, मैं आगे भी बताऊंगा जब हम प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ेंगे। लेकिन मैं यहां पर जो समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि आप क्या कीजिए, चाय लीजिए, चाय पर दो टोस्ट के टुकड़े लीजिए, दोनों टोस्ट को चाय के ऊपर ऐसे आ, चाय के ऊपर टच करके ऐसे एक दूसरे के पास लाइए, दोनों को टकराइए और फिर एक टोस्ट को नीचे की ओर जाने दीजिए। टोस्ट जैसे जैसे नीचे की ओर जाएगा टोस्ट गलने लगेगा, गल कर क्या करेगा, चाय का हिस्सा बन जाएगा। फिर वो चाय क्या करेगी, प्याले से या कप से बाहर आएगी। क्यों? क्योंकि उसके पास जब जल को रखने की जो क्षमता है वो कम है, अथाह जल वह नहीं रख सकता है, है ना। तो इसी तरह से यहां पर क्या होगा, यह वाले भाग में भी मैग्मा बाहर आता है। अब देखो जो मैग्मा होता है वो आग की तरह होता है और ये जो पूरी संरचना आप देख रहे हो वो लगभग अंगूठी की तरह है, इसीलिए इसको रिंग ऑफ फायर बोला जाता है। रिंग ऑफ फायर का संबंध है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी से, इसलिए मैंने कहा मैं आगे आपको बताऊंगा। अच्छा, अब देखो क्या होगा, आपने सुना होगा कि जब भी क्या होगा ज्वालामुखी क्रिया होगी और कहीं पर ज्वालामुखी क्रिया जब बार बार होगी तो उससे क्या होता है, ज्वालामुखी क्रिया जब क्या हो समुद्री भाग में हो, जब समुद्री भाग में हो और समुद्री भाग में बार बार ज्वालामुखी की क्रिया हो तो इससे क्या बनते हैं ज्वालामुखी द्वीप, उससे क्या बनते हैं ज्वालामुखी द्वीप बनते हैं, बनेंगे। ये मान लो यह वाला भाग है और यहां पर लावा निकला, बार बार निकल रहा है तो लावा ठंडा होगा और निकलेगा, ठंडा होगा और ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा। ठीक इसी तरह से मोमबत्ती जैसे हम दीपावली पर लगाते हैं, मोमबत्ती टपक कर गिरती रहती है और उसकी ऊंचाई बढ़ती चली जाती है, तो लगता है एक नई मोमबत्ती अपने आप, जैसे बड़ी सी मोमबत्ती लगा दो तो उससे मोमबत्ती बार बार गिरता रहता है और अपने आप में वह एक मोमबत्ती का आकार लेता हुआ आगे बढ़ जाता है। ठीक इसी तरह से ज्वालामुखी द्वीपों का निर्माण आप देखेंगे तो पूरे सागरीय भाग में बहुत ज्यादा, और यह जो द्वीप बनते हैं वह किस वजह से बनते हैं, जहां पर एक टोस्ट अर्थात कोई टुकड़ा पृथ्वी का किसी दूसरे टुकड़े से टकराकर नीचे की ओर जाता है, उससे जब मैग्मा गलता है वह तो मैग्मा बाहर आएगा, ज्वालामुखी का द्वीप का निर्माण। अब यहां पर एक चीज देखो, इसको बोलते हैं ज्वालामुखी आर्क, अर्थात यहां पर जब क्या हो ज्वालामुखी द्वीप आपको कंटिन्यूअस एक चाप के रूप में एक जो है कि एक क्षेत्र में दिखाई दें तो इसको बोलते हैं वॉल्केनिक आर्क। ये देखो ये क्या है, वॉल्केनिक आर्क। तो वॉल्केनिक आर्क या ज्वालामुखी आर्क का मतलब क्या है, देखो यहां पर एक द्वीप बना, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, और सभी द्वीप क्या होते हैं जब एक दूसरे से ऐसे जुड़ गए तो इसको बोलते हैं वॉल्केनिक आर्क या ज्वालामुखी चाप। ज्वालामुखी चाप का संबंध किससे है, इस टुकड़े से। ये जो टुकड़ा अंदर की ओर जाकर गलेगा इसी से इसका संबंध, ठीक है। आगे मैं इसको और एक्सप्लेन करूंगा और डिफाइन करूंगा। इसको यहां पर देखिए, आप देखिए यहां पर आपको वॉल्केनिक इरप्शन दिखाया गया है। तो अगर वॉल्केनिक इरप्शन हमें देखना है, इसका मतलब है कि हम देख रहे हैं मैग्मा का निकलना। मैग्मा कहां निकलेगा? फिर से वही चीज, ये वाला पूरा भाग देखो, ये पूरा वही भाग देखो, और यहां पर क्या हो रहा है, वही टोस्ट, वही बिस्किट, वही चाय वाला एग्जाम्पल आप देख लीजिए। और यहां पर भी आप देख पा रहे हैं आपको मिलेगा। तो दरअसल यहां पर क्या है, कुछ टुकड़े हैं जो कि जैसे कि हमने बिस्किट का लिया, टोस्ट का लिया, जो कि क्या है, गल रहा है। ठीक, आप यहां पर भी देखेंगे तो यहां पर भी आपको ज्वालामुखी देखने को मिलेगी। कहा जाता है कि भविष्य में अफ्रीका टूट जाएगा। जी हां, यह अफ्रीका का यह वाला भाग टूटकर अलग हो जाएगा। हमारा जो देश है वो भी तो पहले यहां पर जुड़ा हुआ था, और क्यों टूट जाएगा? क्योंकि यहां पर दरार बन रही है, और दरार बनने का मतलब है यह भाग जब टूटेगा, यह भाग जब टूटेगा तो टूटने की वजह से नीचे से मैग्मा आएगा। तो ये वाला देख, यहीं पर आप देखेंगे तो यहां पर भी आपको एक पर्वतीय क्रम दिखाई देगा जो हिमालय से होता हुआ आगे बढ़ेगा। यहां तक तो आपको ज्वालामुखी पर्वत दिखाई देते हैं, लेकिन जब आप हिमालय क्षेत्र में आते हो तो आपको ज्वालामुखी नहीं दिखते। इसके पीछे का कारण यह है कि हिमालय पर्वत नीचे से आने वाले मैग्मा पर दबाव इतना ज्यादा रखता है कि मैग्मा ऊपर नहीं आ पाता। ठीक है, इसका मतलब है कि मैं आपको जो समझाने का प्रयास कर रहा हूं, तो ज्वालामुखी का अगर हम वितरण देखें तो सर्वाधिक जो ज्वालामुखी मिलेंगे वह हमें प्रशांत महासागर के किनारे देखने को मिलेंगे। अब देखो ये पूरा प्रशांत महासागर है कि नहीं, ये पूरा महा, प्रशांत महासागर। उसके बाद आपको मिलेंगे अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर देखो ये रहा पूरा अटलांटिक महासागर वाला हिस्सा। और उसके बाद आप देखेंगे यह वाला जो बेल्ट है इसको बोला जाता है अटलांटिक महासागर में हो गया। ठीक, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा मध्य महाद्वीपों, मध्य महाद्वीपीय। और मध्य महाद्वीपीय मतलब है कि महाद्वीपों के मध्य में। आप देखो यहां पर मिलेगा, और ये देखो इधर यूरोप है, इधर अफ्रीका है, इधर एशिया है, तो यह वाली जो बेल्ट मिलेगी इसको मध्य महाद्वीपीय जो है कि ज्वालामुखी की पेटी बोला जाता है। यहां पर यह जो भाग है ना, यह वाला जो भाग, इसको बोलते हैं मध्य अटलांटिक कटक, इसको बोलते हैं मध्य अटलांटिक कटक। अब मध्य अटलांटिक कटक क्या है, ठीक है, तो देखो जैसे हमारा हिमालय पर्वत है, तो जब कोई पर्वतीय भाग स्थल पर एक लंबा विस्तार रखता है तो उसको हम पर्वत श्रृंखला बोलते हैं या फिर माउंटेन रेंज बोलते हैं, जो कहां पर, स्थल पर। लेकिन अगर महासागर में भी इसी प्रकार का पर्वत मिले तो उसको क्या कहें, हम दो चीज कह सकते हैं, या तो ओशनिक माउंटेन कह सकते हैं या फिर उसके लिए नया शब्द गढ़ सकते हैं। तो यहां पर जो आपको पर्वत विकसित हुआ है वह कौन सा है, इसी को बोला जाता है कटक। इंग्लिश में इसको बोलते हैं रिज, इंग्लिश में बोलते हैं रिज। रिज या कटक का मतलब है कि जिस तरह से स्थलीय भाग में पर्वत दिखते हैं, ठीक इसी तरह से जब महासागरों में क्या होता है, किसी दरार का निर्माण होता है, उस दरार से बार-बार मैग्मा निकलता है, मैग्मा निकल कर क्या होता है, ऊपर की ओर उठता चला जाता है। तो यहां पर इन भागों को हम क्या बोलते हैं, कटक बोलते हैं। और यह कटक काफी बड़ा, यह जो कटक है चौदह हजार किलोमीटर से लंबा है, जो किसके द्वारा बना है, ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा। तो कटक का मतलब है पर्वतीय रेंज जैसी चीजें। अब इसी कटक का कोई भाग जब हमें जल से ऊपर दिखने को दिखने लगेगा तो हम उसको द्वीप बोलेंगे। लेकिन ये जो कटक हैं इनकी ऊंचाई आपको जानकर, जैसे जो महासागर है ना, महासागरों की औसत जो गहराई है अड़तीस सौ मीटर मानी जाती है, अड़तीस सौ मीटर। अब सोचो ये अटलांटिक महासागर यहां पर काफी गहरा है, और अटलांटिक महासागर में जब इतना मीटर और कुछ उठेगा तब वो द्वीप के रूप, द्वीप कौन सा, स्थल का वह भाग जो चारों ओर से जल से घिरा हो, वह द्वीप स्थल का भाग। अब ये द्वीप कब बनेगा, जब यह इतनी से अधिक गहराई को पार कर जाए। तो इसकी ऊंचाई कई जगहों पर आपको बारह सौ, कई जगह पंद्रह सौ मीटर देखें। इसीलिए जब आप यहां से इधर की ओर नाव लेकर, पानी की जहाज लेकर जाओगे तो बहुत सीधे सीधे नहीं चल सकते। कई जगहों पर ये कटक क्या करते हैं, बैरियर का काम करते हैं, आपको टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर जाना पड़ता। क्या हम इसको समझ पाए? क्या हम इसको समझ पाए? सब लोग बता दीजिए बच्चों। जो है कि UPSC सीएसई का सिलेबस का वीडियो आज सुबह ही चैनल पर पब्लिश हो चुका है। आपने वीडियो को नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो पर जाइए, चैनल को थोड़ा सा जितने उसके ऑप्शन है सब पर क्लिक करके देखिए, वीडियो आपको मिल जाएगा। अब देखो इसके आगे, इसके आगे अब हम जो है मिलेंगे आठ बजे, तो हम और अब आप अभी कुछ देर बाद एट पी एम पर फिर से मिलेंगे और हम नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, और वह है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत।
ठीक है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा सेशन को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे सभी लोग क्लास का लाभ उठा सकें। जिनके पास पैसे नहीं हैं लेकिन उनके पास सपना है, जुनून है, तो वह अपने सपने को अपने जुनून के माध्यम से साकार कर सकें। इसमें आप हमारा सहयोग कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। और जैसे कि हमने कहा कि हम Jwalamukhi के डिस्ट्रीब्यूशन पर तब बात करेंगे जब हम आपको प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बढ़ा देंगे। तो अभी हमने जो डिस्कस किया वो बहुत ब्रीफ में किया है, आगे हम इसका डिटेल डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ये जो भी कॉन्सेप्ट है उसका संबंध है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी से। अभी मैं बिस्किट और टोस्ट का एग्जाम्पल लेकर समझा रहा हूं। जब प्लेट टेक्टोनिक सब, अ, पढ़ा दूंगा तो वह क्या होगा, उसके लिए प्लेट शब्द का यूज मैं कर पाऊंगा। और प्लेट टेक्टोनिक को समझने के लिए जरूरी है कि हम महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को समझें। तो आज अभी आठ बजे फिर से हम लोग मिलेंगे ताकि हम लोग महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत पर बात कर सकें। अगर आपको सेशन और हमारी मेहनत पसंद आई हो तो आप इस सेशन को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करके हमारी टीम को बूस्ट कीजिए। Thank you so much, thank you.